अजरीन और आप सब लोग कैसे हैं तो आज हम बना रहे हैं खड़े मसाले का कीमा यह बहुत ही जायकिदार बनता है और इसकी सबसे बड़ी हुबी यह है कि इसमें कोई भी मसाला पीसकर नहीं डाला जाता है सिवाए हल्दी के सिर्फ हम इसमें हल्दी पॉडर का यूज करते हैं और वरना सारे मसाले हम इसमें साबुत इस्तमाल करते हैं तो चलिए देखते हैं इसके इंगिरीडियन और इसके बनाने का तरीखा और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैन इसके लिए हमने यहां पर लिया है यह आधा किलो कीम और दो मीडियम साइज की प्याज हमने इसको बारिक-बारिक स्लाइस कर लेना है पांस से छे लसन की कलिया इसको भी हमने बारिक-बारिक स्लाइस कर लेना है दो से धाय इंच का अधरक का टोड़ा इसको भी बारिक-बार पॉस्ट कर लिया और घर्डरा सा अंपने पॉडर बना लिया है और चार शाबद सूकी लाल मिर्च यह वाली मिर्च भी ज्यादा तीकी नहीं होती है, अगर आप श्कीमे को ज्यादा तीका खाना चाहती है, तो आप ज्यादा तीकी वाली मिर्च ले ले लें, और अपने टेस्ट के हिसाथ सही लें हाफ टी इस्पून या टेस्ट के हिसाब से नमक, हाफ टी इस्पून हल्दी पाउडर, बुद्गरम मसालों में हमने लिए यहाँ पर एक बड़ी इलाइची, तीन लॉंग 5-6 काली मिर्च एक दारचीनी का टुकुड़ा, तीन हरी लाइची, थोड़ा सा जाइफ़ल का टुकुड़ा और थोड़ा सा ही जावित्री का टुकुड़ा, इसको मैंने हामन दस्ते में कूट कर, इसको क्रेश करकर डालना है, कि रखाये है एक से दू तेज पत्ते एक कटोरी बारी कटा हरा धनियाँ ष्ड़ादा का कुकिंग ओईल। मैंने यहाँ पर यह मस्ट्रव। लिया है, आपकी अपनी चाइज है कि आप कुछ भी ले सकती है गी ले सकती है रिफाइन ले सकती है, यह मस्ट्रव 맛있 जय से टेस्टी बनता है और एक कटोरी फुल भरके हम लेंगे दही कुछ लिए बनाना शुरू करते हैं हम खड़े मसाले का कीमा तो इसके लिए हमने आयल को पहले हम दूसरे बतल में गरम कर लिया है मस्टर्ड आयल को अब हम थोड़ा सा ठंडा करके इसमें कड़ाई में डाल देत हैं तेल को हलका सा करको होने गरम कर दो कि अधिकियों उइल गरम हो चुका है तो इस इस में सब सर पहले यह इस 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 ख으श्बू आने लगेगी और यह फूल का मोटी हो जाती है तो मैं इसमें को निकाल लेती हूँ मैंने इनको फ्राइग करके निकाल लेना है। अब हम इसमें यह गर्म मसाला डालेंगे बड़ी लाइची, दारचीनी, लॉंग और काली मिल्जी यह डालेंगे। बड़ी लाइची को मैं खोल कर डालूगे। इसका थोड़ा से मुण खोल दिया है। तक अच्छा से फिलेवर इसमें आजाए। अब इसके बाद अब हम इसमें यह प्यास डालेंगे। प्यास को फ्राइट कर लेगे। यह प्यास को हमने ट्रांस्परेंट कर लिया है। यह इतनी फ्राइट हो चुकी है तो इसमें हम यह लस्सनेट कर देंगे। बारिक कटा हो और इसको भी अच्छे से इसमें फ्राइ कर लेते हैं इसी के साथ हम इसमें तेज पत्ता भी डाल देंगे अब देखे मैंने ये जायफल, जावित्तिरी और हरी लाइची को मैंने इसमें क्रेश कर लिया है यह भी मैं इसमें डाल दूँगी अब हम इसमें अपना ये कीमा एड़ कर देंगे और इसको कीमा को अच्छे से हम इसमें डालका दूल लेते हैं इसके साथ हम इसमें थोरा सा कटा हुआ ये अद्रक डालेंगे थोरा सा में रख लूँगी गार्णिशिंग के लिए और इसको हम अच्छे से बूल लेते हैं इसमें देगे कीमा को हमने अच्छे से बूल लिया है एक से दो मिनेट गैस की ख्लेम को हमने मेडियम तू सिलो ही रखा हुआ है अब हम इसी के साथ इसमें ये हल्दी पॉड़र एट करेंगे और ये बुना कुटा जीरा और धनिया जोता हमारा रोस्ट किया हुआ ये डाल देंगे अब ये में अच्छे से ग्रेश कर लिया है अब ये मैं इसमें डाल देती हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कैस की फ्लेम को हम मेडियम ही रखेंगे। और दरी भी डाल देंगे इसी के साथ। खाना बनाते टाइम आपके हाथ हमेशा अच्छे से साफ दुले होने चाहिए। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे। आधा कप पानी डालकर और इसको 8-10 मिनिट के लिए कवर करके हम पकने के लिए रख देंगे। और फ्लेम को हमने मीडियम टू सिलो ही रखना है बस। अब तक हमारे ये कीमा बहुत अच्छे से गल भी जाएगा। और इसके जो सारा पानी है वह खुशक भी हो जाएगा। देखें कीमा पकते हुए 8-10 मिन तो चुका है। ये कीमा हमारे बहुत अच्छे से भुल दे चुका है। इसका पानी ये खुशक हो गया है। और कीमा ये गल भी चुका है। तो अब मैं इसमें फ़रा धन्या डालूँगी। थोड़ा समय रख लूँगी गार्नेशिंग के लिए। और हरी मिर्च डालोगी है जो मैंने आपको शुरू में दिखाएं थी। और एक ज़ल दो मिनट के लिए। मैं इसको फिर गवर कर देती हूं। 2 मिनट के बाद मैं गैस ऑफ कर दूंगे। उसके बाद धिर हम इसको शुट करेंगे। अब भी तबने के लिए ऍद्वल बिल्कुल तयार है। आप इसको गर्मा-गर्म सुट कीजिए। तंदूरी रोटी, पराटे और चपाती के साथ यह बहुत ही जायकदार लगता है। मैंने यहां पर मशीन का कीमा बनाया है। आप इसमें हाथ का कुटा हुआ कीमा भी ले सकती हैं। वह भी बहुत टैस्टी बनता है। तो आप इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा और मुझे भी अपना फीड़बेक जरूर दीजिएगा कि मेरी यह रेसिपी आपको कैसी लगी। तो इंशालला ताला फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज। झाल झाल